दोस्तों तो ये जो आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर ये हमारा बीएमएस सिस्टम लगा हुआ है। तो ये बीएमएस सिस्टम में जो ये हमारा चिलर है, एयर कूल्ड चिलर है, चिलर नंबर वन है एंड चिलर नंबर टू है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए secondary pumps है और यहाँ पे primary pumps है। तो इसमें क्या है कि जितना भी इसको लगाने से हमारा बेनिफिट क्या है ना कि हम लोग को जो भी काम है वो आसानी हो जाएगा। मतलब जा कर के वहाँ पे आपका जो भी है स्टेटस यहाँ से आप बैठे बैठे चेक कर सकते हैं और सिस्टम को यहाँ से मॉनिटर कर सकते हैं। तो ये हमारा बेनिफिट है बीएमएस लगाने से। तो इसमें देखिए अभी क्या है स्टेटस क्या चल रहा है, सब ऑटो मोड में डाला हुआ है, कितना प्रेशर आ रहा है जा रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो हम यहाँ वॉच कर सकते हैं। अभी मान लीजिए जैसे कि आप ऊपर टेरिस में लगा हुआ है तो वहाँ जाकर चेक करने में दिक्कत है, या जो अभी हमको चिलर मान लीजिए ये वाले बंद करना है, दो नंबर बंद करना है, एक नंबर चालू करना है, तो वो हम लोग चालू कर सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पे सबका लिविंग Cchilled water वगैरह सबका सेट पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है। और दूसरा हम लोग मान लीजिए HVAC समरी में आते हैं, यहाँ पे जितना AHU है, मान लीजिए थ्री फ्लोर का बिल्डिंग है, यानी फोर फ्लोर का बिल्डिंग है, सॉरी थ्री फ्लोर का बिल्डिंग है, ground floor and first floor, second floor and third floor. तो इसमें आप देखिए सभी सभी का AHU का स्टेटस यहाँ पे है, आप देख सकते हैं। AHU वन जो है ये इसका स्टेटस क्या है, ऑन है। अगर ट्रिप होता है, कुछ भी होता है तो यहाँ पे सब शो ऑफ हो जाएगा, ये ऑफ रहेगा तो ऑफ दिखाएगा। सप्लाई एयर टेम्परेचर जो है इसका जो है कितना है, 19 डिग्री टेम्परेचर जो है। दूसरा रिटर्न एयर टेम्परेचर 22.8 है। RH कितना मेंटेन, रिटर्न RH कितना आ रहा है, 52.6। Present supply air temperature set point कितना है, 19 है। तो ये अपना जो है मतलब 19 हम लोग supply air temperature set point रखे हैं और उतना हमारा ये 19 चल रहा है। RH set point 70 रखे हैं, बट हमारा मेंटेन कितना हो रहा है 53, उसके हिसाब से सेट पॉइंट किया गया है। फिर chilled water valve position 16% open है, क्योंकि 100% ओपन नहीं, क्योंकि ऑलरेडी टेम्परेचर इसको जो है जितना चाहिए उतना मिल रहा है सेट पॉइंट के हिसाब से। और हीटर का पोजीशन जो है 82% ये RH मेंटेन करने के लिए है। तो अभी मान लीजिए हमको कोई भी AHU को ओपन करना है, कोई भी AHU को देखना है, तो मान लीजिए फर्स्ट फ्लोर का हम AHU नंबर तीन ओपन करते हैं। तो ये हम तीन ओपन कर दिए, तीन ओपन किए तो क्या है यहाँ पे जो ये जो यूनिट लगा हुआ है ये फ्रेश एयर का लगा हुआ है, फ्रेश एयर इनलाइन फैन, ठीक है। ये फ्रेश इधर से आ रहा है और इसको कूलिंग करके उसके बाद इसको इसके अंदर फिटिंग कराया जाए। कूलिंग करके नहीं, डायरेक्ट इसको फ्रेश एयर ऐड करके इसका रिटर्न में ऐड कराया जा रहा है। जो यहाँ पे कूलिंग जो है होते हुए यहाँ पे चिल्ड वाटर सप्लाई देख रहे हैं ना, ये एक इन कर रहा है और दूसरा एक आउट कर रहा है। और इसके अंदर जो है प्रोसेस होकर के फिर आगे हीटर है, हीटर ऑन पोजीशन में है, देख रहे हैं sixty two percent heater on है। फिर मोटर हम लोग चाहें तो इसको भी यहाँ से बंद चालू कर सकते हैं। ये देखिए स्टेटस ऑटो में है, ये अगर बंद करना होगा तो हम लोग यहाँ से बंद कर सकते हैं।
और फिर आगे जो है ये सर्विंग एरिया जहाँ पे मतलब ज़रूरत है वहाँ पे ये सर्व्ड किया जा रहा है। अब इसके अंदर जो है यहाँ पे VAV जो है, इसका VAV जो है टेम्परेचर के हिसाब से कंट्रोल हो रहा है। तो VAV भी जो है जैसा हम लोग सेट उसका किए रहेंगे उस हिसाब से कंट्रोल होता है। अभी देखा जाए तो बहुत सारे जगह पे आ, क्या होता है, VAV भी दो तरह का आता है, एक इंडिपेंडेंट VAV आता है, एक डिपेंडेंट VAV आता है। इंडिपेंडेंट में क्या होता है, यहाँ पे जो लगा हुआ है इसमें VAV ये इंडिपेंडेंट है, मतलब कि जो भी मतलब अगर VAV के पास अगर रूम का टेम्परेचर आने के बाद जो है VAV क्लोज पोजीशन में करता है, तो जब क्लोज पोजीशन में करेगा तो उस वक्त क्या होगा कि आ, उसका बाईपास वहाँ पे एयर निकलेगा और वहाँ से एयर जो है रिमूव हो जाएगा। और दूसरा एक डिपेंडेंट VAV में क्या होता है कि आपका जो प्रेशर है सप्लाई एयर डक्ट के अंदर जो है स्टैटिक प्रेशर बनाता है, तो प्रेशर को सेंस करके उसके हिसाब से जो है VFD को रन कराता है। तो यहाँ पे जो VFD लगा है ना, इसका बहुत बड़ा रोल नहीं है ज़्यादा, ये बस क्या है ऑपरेट करने के लिए इसमें जो क्योंकि टेम्परेचर के हिसाब से है ना, यहाँ पे सेवेंटी परसेंट मिनिमम इसका सेट पॉइंट VFD का स्पीड है। अब जहाँ पे प्रेशर सेट पॉइंट के हिसाब से रहेगा, टेम्परेचर आने के बाद जहाँ पे बहुत सारा VAVs वगैरह लगा हुआ है, वहाँ पे क्या होता है कि प्रेशर के हिसाब से सेट करता है और उसके हिसाब से उसमें भी मिनिमम सेट पॉइंट रहता है VFD का, उसके हिसाब से कंट्रोल होता है। जैसे कि टेम्परेचर आ गया तो क्या होगा कि VAV क्लोज करेगा। तो मान लीजिए एक AHU से हमने छः VAV लगाया एग्जाम्पल, तो पाँच का टेम्परेचर आ गया तो पाँच क्लोज हो जाएगा, तो एक का एक में प्रेशर उतना नहीं जाएगा ना, वो क्या है डक्ट के अंदर प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा तो क्या है वो सेंस करके VFD को डिमांड कमांड आता है कि जो है प्रेशर बढ़ गया, प्रेशर बढ़ने के बाद क्या है VFD अपना स्पीड को स्लो करता है, तो उसके हिसाब से जो है लगभग टेन परसेंट के आसपास जो है VAV कभी भी ओपन रहता है, फुल क्लोज नहीं होता है, फुल क्लोज नहीं करते हैं, क्योंकि फुल क्लोज करेंगे तो क्या होएगा कि फ्रेश एयर वगैरह जो नहीं मिलेगा और आदमी कंफर्टेबल फील नहीं करेगा वहाँ पे। तो ये चीज़ जो है अपना AHU का फंक्शन देखिए, यहाँ supply air temperature set point है, आप देख रहे हैं fourteen degree fourteen degree centigrade है। फिर return R H set point देखिए sixty five degree sixty five percent R H है। फिर अपना रिटर्न टेम्परेचर सेट पॉइंट देखिए VFD का हिसाब से इससे कंट्रोल करेगा, ट्वेंटी वन पॉइंट जीरो है। फिर इकोनॉमिक टेम्परेचर सेट पॉइंट मतलब एवरेज मेंटेन करने के लिए एटीन डिग्री है। Present supply temperature set point fourteen degree है। VFD का मिनिमम स्पीड देख रहे हैं सेवेंटी परसेंट है। तो इस तरह से है ये एम्बियंट टेम्परेचर देख रहे हैं आउटसाइड का दिखा रहा है। एम्बियंट ह्यूमिडिटी कितना है, पच्चीस परसेंट तक ह्यूमिडिटी, इतना ज़्यादा ड्राई है, अभी गर्मी का दिन है ना, ये बहुत ज़्यादा ड्राई है। तो इसको अभी हम लोग को क्या है कंफर्टेबल फील करने के लिए fifty to sixty percent R H चाहिए। तो ये जो लाइन है ना ये रिटर्न है, ये जो है हमारा रिटर्न है। तो रिटर्न में हमारा कितना फिफ्टी परसेंट आर एच हमको मिल रहा है जितना मतलब चाहिए। लेकिन जब हम यहाँ पे कूलिंग कॉयल के जस्ट ब्लोअर के पास जब हमारा सप्लाई हो रहा है तो वहाँ पे क्या है, RH कितना 72.3% RH है, लेकिन वो जैसे ही रूम सर्व्ड एरिया में जाएगा वहाँ पे क्या होगा कि फैलेगा, एयर फैलने से क्या है कि उसके अंदर जो है टेम्परेचर थोड़ा बढ़ेगा, तो इसके अकॉर्डिंग जो है ये RH भी जो है इसका हमारा जो है कम होएगा। ये 72% है ना RH, तो ये बढ़ेगा तो थोड़ा उसमें हीट आएगा, तो उसके अकॉर्डिंग जो है ये RH जो है जितना मेंटेन करना है उतना मेंटेन हो जाएगा। उसके हिसाब से हमारा हीटर भी है जो RH को मेंटेन करता है, ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं अभी ऑन पोजीशन में है। तो यही था। और भी आप लोगों को हम VAVs के बारे में जैसा कि हम आप लोगों को बोर्ड पे बताए हैं, पहले भी बता चुके हैं, तो आप लोग देखें।